एक समय की बात है, रामगर नाम का एक खुशाल गाउं हुआ करता था उसे गाउं में विश्नु अपनी पत्मी लक्षमी के साथ रहता था विश्नु एक पुजारी था, वो हर रोज मंदिर जाया करता था विश्नु था तो बहुत गडीब, लेकिन उसको दानी कहलाने का बहुत शौक था वो रोज दो एक अजनभियों को अपने घर खाना खिलाने ले आता चाहे घर में खाने को पडियाप्त भोजन हो नहो दूसरों को खाना खिलाना वो अपना धर्म समझता था उसकी पतनी लक्षमी को उसकी यह आदत पसंद नहीं थी पर वो अपने पती के मर्जी के खिलाफ कभी कुछ न कहती वो किसी न किसी तरह घर का काम चलाया करती थी परोसियों से कभी सबजी उधार लाती तो कभी चावल परोसी भी उसे खाने को तो दे देते थे लेकिन बहुत खड़ी-खोटी सुनाते लक्षमी चुक्चाप से सब बाते सुनके आ जाती जैसे तैसे उसके दिन कट रहे थे परोस की महिलाएं भी उसे नाराज होती उनको विश्वास नहीं होता था कि वो सचमुच इतनी गरीब है क्योंकि वो रोज महमानों को आते और खाते देखते थे बेचारी लक्षमी की मदद करने वाला कोई नहीं था विश्णू भी लक्षमी की मजबूरियों को नहीं समझता वो हर रोज लोगों को लेकर के खाने के लिए आ जाता उसे तो बस दानी कहलाने का शौक था कितनी बार तो खाना ना होने के कारण लक्षमी कई कई दिनों तक भूकी रह जाती वो बस पानी पी के ही रह जाती थी उसके लिए जीना दुरलव हो गया था जब उससे और नहीं सहा गया तो उसने पती से साफसा बात करने का फैसला किया एक दिन विश्णु भोजन करके सोने जा रहा था तभी पीछे से लक्षमी आके बोलती है सुनो जी मैं तुमसे कुछ बात करना चाहती हूँ विश्णु बड़ा हैरान हुआ क्योंकि लक्षमी ने इस तरह से पहले कभी बात नहीं की थी दुख के मारे लक्षमी से बोला नहीं गया और वो जोर-जोर से रोने लगी उसके पती ने जुझला कर कहा बात क्या है कहती क्यों नहीं अजी अब मैं क्या बोलू आप हर रोज किसी न किसी को लेके आ जाते हैं अपने भोजन में से दूसरों को खिलाना अच्छी बात है पर क्या आपने कभी या भी पूछा कि खाना पूरा पड़ेगा या नहीं हम ठेड़े गड़ी जो रूखा सुखा जुटता भी है वो हम दोनों के पेट भरने के लिए काफी नहीं होता फिर दूसरों को रोज रोज कहा से खिलाएंगे मैं अपना हिस्सा उनको खिला देती हूँ और खुद भूकी रह जाती मुझसे अब और नहीं सहा जाता मेरे उपर दया करो अब हर किसी को घर बुलाना बंद कर दो इतनी कृपा करो विश्मू या सुनकर दंग रह गया उसने सोचा ऐसा कहने की हिम्मत लक्षमी को कैसे हुई शायद उसे खुद नहीं मालूम की वो कैसे मुर्खता की बाते कर रही है बात में पच्टाएगी रो मत मैं तुम्हारे मुर्खता के लिए तुम्हें छमा करता हूँ दूसरों के साथ मिल बाट कर खाना अच्छी बात है तुम जो त्याग करोगे उससे मेरा कल्यान होगा भगवान पर भरोसा रखो और अपने पती की आग्या का पालन करो यही तुम्हारा धर्म है यह बोलकर वो सोने चला गया लक्ष्मी वहां से चली गई लक्ष्मी सोने तो गई पर उसकी आखे जपकी भी नहीं वो पड़ी रोती रही उसे कोई उपाय नहीं सूज रहा था रोस की तरफ फिर विश्नु मंदिर के लिए चला जाता है लक्ष्मी ने दूर से ही उसे दो आदमियों के साथ आते हुए देख लिया अचानक उसे एक उपाय सुझा आप दोनों बैठिये मैं अभी मुहा धो कर आता हूँ विश्नु के जाने के बाद लक्ष्मी धान कूटने का मुसल उठा लाई और उसको एक सहारे से टिका दिया उसके बाद उसने पीतल का दिया जलाकर मुसल के आगे रख दिया मुसल के चारों और दो चार फूल भी डाल दिये और उसके सामने हाथ जोर कर बैठ गई वो ऐसी जगा वैठी जहां से अतिति उसे आराम से देख सके अतितियों ने उसको देखा तो वे हैरान रह गए मुसल की पूजा करते उन्होंने आज तक किसी को नहीं देखा था दोनों आकर लक्ष्मी के सामने खड़े हो गए और उससे पूछते हैं आप मुसल की पूजा क्यों करती हैं हमने आज से पहले कभी नहीं देखा किसी को मुसल की पूजा करते हुए लक्ष्मी ने आखों में आशू भर कर कहा अब मैं क्या करू भईया मैं अपने पती की बुड़ाई कैसे कर सकती हूँ फिर भी आपको बताना ही पड़ेगा क्योंकि इसका संबन्ध भी आपसे ही है यह सुनकर तो दोनों उसका भेज जाने के लिए लक्ष्मी के पीछे ही पड़ गए लक्ष्मी ने कहा पहले आप वादा करो कि आप मेरे पती को कुछ नहीं बताएंगे उन दोनों ने भी वचन दिया कि वे विश्नु से कुछ नहीं बोलेंगे तभी लक्ष्मी ने कहा मेरे पती दानी आदमी है वो मेमानों को घर बुलाकर खाना खिलाते हैं और खिलाने के बाद उन्हें इसी मुसल से खूब पीटते हैं कहते हैं यही उनका धर्म है मैं खाना तो बनाती हूँ लेकिन मारने पीटने से मेरा कोई मतलम नहीं मैं मुसल की पूजा इसी लिए कर रही हूँ ताकि मुझे पाप नहीं लगे लक्ष्मी की बाते सुनकर अतीतियों का असर चकड़ाने लगा वे दोनों एक दूसरे की और देखते हैं उन्होंने इशारो ही इशारो में कहा कि यहां से चुपचाप खिसक जाने में ही भलाई है वे दोनों पीछे के दरवाजे से निकल भागे उन दोनों के जाने के कुछ समय बाद विष्णू आके लक्ष्मी से पूचता है मेहमान कहा चले गए अभी तो यही थे लक्ष्मी ने बड़े दुख के साथ कहा अजे मेरी मुर्खता को छमा कीजिए वे मुस्से यह मुसल मांग रहे थे मैंने कहा मेरे घर में एक ही मुसल है मैंने ही दूंगी बस वे एक गुसा होके चले गए विष्णू गुस्से से चिलाया तुमने मेरी पत्नी होकर मेरे मेहमानों का अपमान कर दिया लो मुसल मैं उससे दे के आता हूं क्या है इस छोटे से मुसल में जो तुमने उन्हें देने से मना कर दिया विश्नु मुसल लेके अतितियों के पीछे दोरा दोनों काफी आगे निकल गये थे उन्होंने विश्नु को गुस्से में मुसल उठाए पीछे आते देखा तो बोला अरे बापरी या तो हमें मारने आ रहा है भागो यहां से दोनों अपनी जान बचा कर वहां से भागे अरे अरे रुको भाई रुको जरा अपनी मुसल तो ले लो कहां भाग रहे हो अरे रुको रुको अरे मेरी आवाज नहीं आ रही है क्या रुको अरे यह मुसल तो ले लो दोनों आगे आगे और विश्णू उनके पीचे पीचे भागता रहा वे विश्णू के हाथ नहीं लगे उन मैमानों ने यह बात पूरे गाउं में फैला दी कि विश्णू अपने मैमानों को घर बुलाकर उन्हें मुसर से मारता है उसके बाद कोई भी खाने के लिए उसके घर जाने को तयार न होता विश्णू हर रोज शाम को चुपचाप घर वापस लोटाता विश्णू को कभी पता नहीं चला कि यह लक्ष्मी की चाल थी उस दिन के बाद अब लक्ष्मी को भी कभी भूका नहीं रहना पड़ा